हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं Masaledar tasty and unique gavar ki sabji की रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अढ़ाई सौ ग्राम के करीब मैंने गवार फली ली है। गवार फली लेते टाइम खास ध्यान दे गवार पतली पतली हो, ऐसे मोटे मोटे गवार को अलग कर दे। अब इसे दोनों तरफ ऊपर से कट करके ऐसे चॉप कर लेंगे। सभी को चॉप कर लिया है। अब इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब एक प्रेशर कुकर में सभी गवार फली को ऐड कर देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी ऐड कर देंगे। एक छोटी स्पून नमक ऐड कर देंगे। गवार डूब जाए उतना पानी ऐड कर देंगे। मिक्स करके हाई फ्लेम पर तीन सीटी लगा लेंगे। कुकर अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद कुकर का ढक्कन खोलकर चेक कर लेंगे। गवार हमारे बॉईल हो चुके हैं। पानी को छानकर अलग कर लेंगे। अब हम ड्राई मसाला बना लेंगे। थोड़ी सी मूंगफली ले लेंगे, एक टेबलस्पून खड़ा धनिया ले लेंगे, चार से पाँच काजू ले लेंगे, एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल ले लेंगे, एक टेबलस्पून जीरा ले लेंगे। फ्लेम ऑन करके कंटिन्यू चलाते हुए एक मिनट धीमी फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। दो खड़ा लाल मिर्च ऐड कर देंगे, पाँच छः लहसुन की कलियां ऐड कर देंगे, भून लेंगे थोड़ी देर। दो टेबलस्पून बेसन ऐड कर देंगे, दो टेबलस्पून नारियल का बुरादा यानी कि टोपरा की छीन ऐड कर देंगे। बेसन थोड़ा लाइट ब्राउन हो जाए तब तक सेक लेंगे सभी को। सभी चीज़ें सेक गई है, ठंडा कर लेंगे। ठंडा हो जाने के बाद मिक्सचर जार में डालकर अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में चार पाँच टेबलस्पून तेल गरम कर लेंगे। हाफ टेबलस्पून जीरा ऐड कर देंगे, हाफ टेबलस्पून अजवाइन ऐड कर दें। अजवाइन के तड़के से गवार फली की सब्जी आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है, तो ज़रूर से अजवाइन का तड़का दें। एक चौथाई टेबलस्पून हींग ऐड कर देंगे। दो प्याज को मैंने चॉपर में एकदम बारीक चॉप कर लिया है, प्याज ऐड कर देंगे। आप कंटिन्यू चलाते हुए प्याज को सॉफ्ट और लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज भुन चुका है। अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करके मसाले कर लेंगे। पानी ऐड करने से मसाले हमारे जलेंगे नहीं। एक टेबलस्पून धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, एक चौथाई टेबलस्पून हल्दी ऐड कर देंगे। अब हम भुने हुए मसाले का पाउडर ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। ये मसाला इस सब्जी में एक बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट ऐड कर देता है।
थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और मसाले को दो तीन मिनट भुन जाने देंगे। बीच बीच में चलाते रहे। आप देख सकते हैं तेल सेपरेट हो चुका है साइड से, मतलब मसाला अच्छे से हमारा भुन चुका है। अब हम दो टमाटर की प्योरी ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले। अब हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। मिक्स दे दें और ढककर चार से पाँच मिनट टमाटर को चढ़ जाने देंगे। बीच बीच में चलाते रहे। तेल सेपरेट हो चुका है और हमारे मसाले अच्छे से चढ़ चुके हैं। आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारी कितनी टेम्पटिंग दिख रही है, मतलब सब्जी हमारी कितनी मज़ेदार बनने वाली है। अब हम बॉइल्ड gawarphali ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे और ढककर दो से तीन मिनट धीमी आंच पर कुक कर लेंगे, जिससे सभी मसाले gawarphali में अच्छे से मिल जाए। मैं इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही, ड्राई बना रही हूँ। आप चाहे तो पानी थोड़ा ऐड करके ग्रेवी वाला बना सकते हैं। हमारी टेम्पटिंग gawarphali की सब्जी बनकर रेडी है। धनिया पत्ती से गार्निश करके गर्मा-गर्म सर्व कर ले। एक बार इस सब्जी को ज़रूर से try they, you gonna love it. अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।